आज मैं आपके साथ गौतम बुद्ध की एक प्रेरणादायक कहानी शेयर करने जा रही हूँ। कहानी इस प्रकार है। एक बार गौतम बुद्ध के पास एक शिष्य आया और उसने बुद्ध से कहा, कृपया आप मुझे अपना शिष्य बना लें। मैं आपसे बहुत सारी ज्ञान की बातें अर्जित करना चाहता हूँ। मैं आपसे बहुत सी ऐसी बातें सीखना चाहता हूँ जिससे मेरी ज़िंदगी भी आपकी तरह बन सके। कृपया मुझे शिक्षा दीजिए। बुद्ध ने उस व्यक्ति को देखा और कहा, बेटे, यदि तुम मुझसे शिक्षा ग्रहण करना चाहते हो तो कुछ भी सीखना चाहते हो तो दस दिन बाद वापस आना। वह व्यक्ति वहाँ से लौट गया और दस दिन बाद वापस आकर उसने बुद्ध से यही बात दोहराई कि उसे कुछ सीखना है। इस बार बुद्ध ने यही जवाब दिया कि यदि सीखना है तो दस दिन बाद आओ। यही क्रम कई महीनों तक चलता रहा। आखिरकार इस बार शिष्य ने गौतम बुद्ध से पूछ ही लिया, आप मुझे हमेशा ऐसे टालते ही क्यों रहते हो? कृपया मुझे शिक्षा दें। इस पर बुद्ध ने उस व्यक्ति से कहा, बेटे, जाओ एक गिलास पानी लेकर आओ। वह व्यक्ति उनसे कहे अनुसार उनके लिए एक गिलास पानी लेकर आया। बुद्ध ने उसे फिर से कहा, इसके अलावा एक गिलास पानी और लेकर आओ। वह उनसे कहे अनुसार फिर से एक गिलास पानी लेकर आ गया। अब बुद्ध ने कहा, इस गिलास का पानी दूसरे गिलास में डाल दो। वह व्यक्ति बोला, महाराज, यदि मैंने ऐसा किया तो पहले गिलास का पानी पूरी तरह से बिखर जाएगा, लेकिन समाएगा नहीं। बुद्ध ने समझाते हुए अब उस व्यक्ति से कहा, बेटे, यही तो मेरा जवाब है, तुम सीखने के लिए तैयार नहीं हो। पहले से ही तुम्हारे अंदर इतने सारे पूर्वग्रहों के ज्ञान से भरे हुए हो और उन्हें शाश्वत मानते हो। ऐसे में तुम नई चीज़ें कैसे सीख सकते हो? यदि तुम्हें कुछ सीखनी है तो इस बात का तुम्हें त्याग करना होगा कि तुम एक ज्ञानी हो। यदि तुम खुद से ये कहते रहोगे कि तुम्हें हर एक बात का ज्ञान है तो तुम कुछ भी नहीं सीख सकते। इसलिए एक गिलास पानी को पहले खाली करो, तभी जब तुम उसमें दूसरे गिलास का पानी डालोगे तब वह उसमें समाएगा। इसलिए अपने दिमाग को खाली करो, खुद के पुराने विचारों को खाली करो, क्योंकि सीखने के लिए तुम्हें पूर्वाग्रह छोड़ना होगा। वह व्यक्ति बुद्ध की बातें समझ गया और उसने एक गिलास पानी को खाली कर उसमें ज्ञान की बातें अर्जित करने की सोची। हम लोगों का दिमाग पैराशूट की तरह रहता है, जब तक वह खुलता नहीं है तब तक वह किसी काम नहीं आता। उसी तरह हमारा दिमाग खुलने पर ही काम करेगा। कहें तो यदि हमें नई नई बातें सीखनी है तो हमें अपना दिमाग पहले खाली करना होगा। और इस प्रकार सीखने को तैयार रहने की सीख देती है हर प्रेरणादायक कहानी।